नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल पे। आज हम आपको बताने वाले हैं कि अक्षय नवमी क्या होती है और इसका व्रत किस दिन किया जाएगा और इसमें क्या किया जाएगा और इसकी प्राचीन कथा। तो उसके लिए आप मेरे वीडियो पर लास्ट तक बने रहें। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपा करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक करना ना भूलिए। मेरे इतने सारे सब्सक्राइबर हैं, लेकिन मुझे बहुत कम व्यूज़ मिलते हैं और बहुत कम, बहुत ही कम लाइक मिलते हैं। तो प्लीज़ मैं मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करती हूँ मेरी यूट्यूब फैमिली कि प्लीज़ मुझे बहुत सारा लाइक दीजिए और मेरे वीडियो को पूरा देखा करिए और अपने दोस्तों में, अपने परिवार में उसे सेंड भी किया करिए, क्योंकि इससे आप एक तरीके से मेरी मदद तो कर रहे हैं, साथ में अपने हिंदुत्व भाइयों के प्रति आप उन योगदान दे रहे हैं, अपने सनातनी भाई बहनों को ये जानकारी पहुंचा करके। इतने सारे रीति रिवाज हैं, इतने सारे पर्व हैं जो कि हमें मालूम ही नहीं है और हमारे बच्चों को इसके बारे में कुछ पता ही नहीं है। छोटे-छोटे वीडियो में मैं ये जानकारी लेके आती हूँ, आपका अत्यधिक समय नहीं लेते हुए मैं आपको बताती हूँ कि कार्तिक शुक्ल पक्ष की नवमी अक्षय नवमी कही जाती है, क्योंकि सारे कार्तिक मास में स्नान का अत्यधिक महत्व है, दीपदान का सबसे अधिक महत्व है, परंतु नवमी को स्नान करने से अक्षय पुण्य की प्राप्ति होती है, ऐसा माना जाता है। हिंदुओं का अत्यधिक विश्वास है। इस दिन आप गंगा स्नान करिए, किसी नदी तालाब में जा कर के दीपदान करिए। आंवले का दीपक जलाना अत्यधिक महत्वपूर्ण है। अगर आपके पास, हम तो शहरों में रहते हैं इसलिए हमारे पास पेड़ नहीं मिल पाता है, तो मार्केट से इस तरीके से ये आंवला ला करके उसमें दीपदान का अत्यधिक महत्व है। विष्णु भगवान के पास इसे जला दीजिए, पूरी श्रद्धा के साथ आप ये कार्य करिए, भगवान आपकी सुख समृद्धि की रक्षा करेंगे और जो आपके पास समृद्धि है उसे तो बढ़ाएंगे ही बढ़ाएंगे। बहुत अत्यधिक उत्सव का दिन रहता है। अगर आप नदी, तालाब या गंगा में स्नान नहीं कर सकते हैं तो उस दिन आपको अपने घर में ही बाल्टी में दो बूंद गंगा जल डाल लीजिए और उससे स्नान कर लीजिए, जिससे कि आपको उसी प्रकार पुण्य की प्राप्ति होगी। लेकिन हाँ, सूर्योदय से पहले ये कार्य करिए। सूर्योदय से पहले इसलिए कि ब्रह्म मुहूर्त में किया गया कार्य अत्यधिक सफल होता है। इस, इस दिन आंवले के वृक्ष की पूजा की जाती है। पौराणिक मान्यताओं के अनुसार आंवले के पेड़ में भगवान विष्णु का वास होता है, इसलिए इस दिन आंवले के पेड़ की पूजा करने से मन चाहा वरदान प्राप्त होता है। वहीं कुछ कथाओं के अनुसार आंवले के फल को अक्षय फल
कहते हैं और इसकी पूजा से हमारे धन
सुख, समृद्धि, स्वास्थ्य को अक्षय या कभी नाश न होने वाला वरदान मिलता है। इसलिए इस दिन लोग आंवले के पेड़ की पूजा करते हैं। साथ ही इस वृक्ष के नीचे बैठकर परिवार के साथ भोजन करने करने की भी परंपरा है और गरीबों को भी इस दिन भोजन कराया जाता है। अक्षय नवमी के संबंध में पौराणिक कथा है कि दक्षिण स्थित विष्णु कांची राज्य के राजा जयसेन थे। इनके इकलौते पुत्र का नाम मुकुंद देव था। एक बार जंगल में शिकार खेलने के दौरान राजकुमार मुकुंद देव की नज़र व्यापारी की कनकादित्य की पुत्री किशोरी पर पड़ी। मुकुंद देव उसे देखते ही मोहित हो गए और उससे विवाह की इच्छा प्रकट राजकुमार को किशोरी ने बताया कि उसके भाग्य में पति का सुख नहीं है।
इच्छा प्रकट।
किशोरी को ज्योतिषी ने कहा है कि विवाह मंडल में बिजली गिरने से उसके वर की तत्काल मृत्यु हो जाएगी, लेकिन मुकुंद देव विवाह के प्रस्ताव पर अड़िग रहे। मुकुंद देव ने अपने आराध्य देव सूर्य और किशोरी ने भगवान शंकर की आराधना की। भगवान शंकर ने किशोरी से भी सूर्य की आराधना करने को कहा। भोले शंकर की कहे अनुसार किशोरी गंगा तट पर सूर्य आराधना करने लगी। तभी विलोपी नामक दैत्य किशोरी पर झपटा। यह देख सूर्यदेव ने उसे भस्म कर दिया। किशोरी की आराधना से प्रसन्न होकर सूर्यदेव ने किशोरी से कहा कि कार्तिक शुक्ल की नवमी को आंवले के वृक्ष के नीचे विवाह मंडल बनाकर मुकुंद देव से विवाह कर लो। सूर्य भगवान के कहने के अनुसार दोनों ने मिलकर उस दिन विवाह मंडल बनाकर उसमें विवाह किया। एकदम से बादल गिर आए और बिजली चमकने लगी। जैसे ही आकाश से बिजली मंडल की ओर गिरने लगी, आंवले के वृक्ष ने उसे रोक लिया। इसके बाद से ही आंवले के वृक्ष की पूजा की जाने लगी। हे भगवान विष्णु, जैसे आपने किशोरी के पति को दीर्घ आयु दी, उसी तरह सबके भाग्य की रक्षा करना, सबके पति की रक्षा करना, इस मनोकामना से यह व्रत किया जाता है और कथा सुनी जाती है, पढ़ी जाती है। के बाद भगवान विष्णु से क्षमा याचना कर लेनी चाहिए। यहीं पे ये कथा समाप्त होती है। कथा सुनने वाले का भी भला, कथा पढ़ने वाले का भी भला। जय हो विष्णु भगवान की। आप सभी को अक्षय नवमी की हार्दिक शुभकामनाएँ, आंवला नवमी की भी हार्दिक शुभकामनाएँ। इस दिन आप लोग आंवले का दान जरूर से करें, जिस प्रकार से आपके घर में सुख समृद्धि बनी रहे, माता भगवती आपके घर पे अपनी कृपा दृष्टि बनाए रखे। आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको आज की दी हुई जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए और शेयर करना ना भूलिए। जय माता की। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।